प्रतिशत का 19 प्रश्न मैं सॉल्व करके बता चुका हूं। आज मैं 20 नंबर से स्टार्ट करूंगा। चलिए शुरू करते हैं। और आज का जितना भी प्रश्न है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसीलिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले प्रश्न को समझिए। चावल के मूल्य में 20% कमी होने से एक व्यक्ति 77 रुपया में साढ़े तीन किलोग्राम अधिक चावल खरीद सकता है। चावल का घटा हुआ मूल्य क्या है? इसमें घटा हुआ मूल्य या पहले वाला मूल्य पूछा जा सकता है। तो कैसे सॉल्व करना है समझने का प्रयास कीजिए। अगर एक बार सीख लेंगे, समझ लेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से कम समय में आप आंसर दे सकते हैं। तो सबसे पहले आपको लिखना है 77 रुपया में साढ़े तीन किलोग्राम अधिक चावल खरीद सकता है। तो सबसे पहले आपको लिखना है 77 रुपया, तो मैं यहाँ पर मैंने लिख लिया। बटे में जितना अधिक या कम खरीद रहा है, यहाँ पर अधिक खरीदा है, साढ़े तीन किलोग्राम अधिक चावल खरीदा है, उसी को बटे में रखना है। तो साढ़े तीन किलोग्राम आप कैसे लिखेंगे, थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, इस तरीके से गुना। अब यहाँ पर समझिएगा 20% कमी हुआ है ना, तो आप यहाँ पर 20 रख दीजिए। अब इसके बटे में क्या रखना है उसके बारे में समझिए। इसके बटे में यानी कि यहाँ पर या तो जैसे 20% का कमी हुआ है ना, तो 100 माइनस बीस करेंगे तो कितना होगा 80, यानी कि या तो आपको 80 रखना है या तो 100 रखना है। तब यहाँ पर आपको एक चीज़ समझने की ज़रूरत है, आपसे क्या पूछा है, चावल का घटा हुआ मूल्य। तो आपको ये देखना है घटा हुआ मूल्य यानी कि कम होगा, पहले से कम होगा, घटने के बाद मूल्य तो कम ही होगा ना। तो अब यहाँ पर आपको डिसीजन लेना है कि बटे में 80 को रखना है या 100 को, क्योंकि घटा हुआ मूल्य कम होगा तो 80 को रखने से कम वैल्यू आएगा या 100 को रखने से कम वैल्यू आएगा, ये आपको समझने की ज़रूरत है। देखिए अगर कहीं पर आप बटे में मान के चलते हैं आपके पास 100 है, अगर बटे में अगर आप 5 रखते हैं तो कितना आ जाएगा, 20 आ रहा है। अगर आप बटे में मान के चलते हैं 100 है, अगर बटे में आप 4 रखते हैं तो कितना आ रहा है, पच्चीस चौके सौ। तो देखिए अधिक रखने से कम आ रहा है, अधिक रखने से कम आ रहा है, लेकिन कम रखने से अधिक आ रहा है, ये चीज़ आपको समझना है। तो घटा हुआ मूल्य कम होगा ना, तो कम होगा तो कम वैल्यू लाने के लिए बटे में क्या रखेंगे, यानी कि ज़्यादा रखेंगे, ये आपको समझना होगा। मैं एक बार फिर से रिपीट करना चाहूँगा। जैसे आपके पास 100 है, अगर इसमें आपने 5 रख दिया बटे में तो काटेंगे तो 20 आएगा ना, 20 आएगा। अगर 100 है और उसमें बटे में अगर आप 4 रखते हैं तो कितना आएगा, पच्चीस आ रहा है। इसका मतलब आपको क्लियर हो चुका होगा कि बटे में ज़्यादा रखने से वैल्यू कम आता है और कम रखने से ज़्यादा आता है। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को ये समझाना चाहता हूँ कि यहाँ पर 20 के बटे में मैंने बोला था या तो आपको 80 रखना है या तो 100 रखना है, तो क्या रखेंगे? तो आपको सबसे पहले समझना होगा कि पूछा क्या है, घटा हुआ मूल्य। तो घटा हुआ मूल्य कम होगा ना, तो इस वैल्यू को कम करने के लिए बटे में क्या रखेंगे, 80 रखेंगे या 100 रखेंगे? तो 100 रखना होगा ना, तब तो कम आएगा वैल्यू ना। तो यहाँ पर आपको 100 रख देना है। अगर पहले वाला भाव पूछा होता तो 80 रखते, ठीक है। तो यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा। अब एक चीज़ आप यहाँ पर कर लीजिए, पॉइंट है ना, इसको आप हटा दीजिए। ये पॉइंट को आप हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, ऊपर में 10 लिख दीजिए। ये दो जीरो तो कैंसिल हो चुका है, ठीक ना। अब क्या करेंगे, ग्यारह सते सतहत्तर और सात से सात पचे पैंतीस, ऊपर में कितना हो गया, ग्यारह दूनी बाईस और बटे में पाँच। आप काट दीजिए तो कितना आ जाएगा, पाँच चौके बीस, दो बच गया, पॉइंट देंगे तो फिर से पाँच चौके बीस, लेकिन रुपया पैसा में है तो आप लास्ट में यहाँ पर जीरो रख देंगे तो चार रुपया चालीस पैसा हो जाएगा, यानी कि ए ऑप्शन सही है, ठीक है। अगर पहले वाला भाव इसी में पूछा होता, पहले वाला भाव, तो क्या करते, सतहत्तर बटे साढ़े तीन किलोग्राम गुने बीस परसेंट का कमी हुआ है, तो पहले वाला भाव निकालना है तो बटे में क्या रखेंगे, अस्सी रखेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर पैंतीस है, तो फटाफट काटिए इसको। सबसे पहले ये पॉइंट को हटा देते हैं तो ऊपर में एक जीरो बैठ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये जीरो कट गया, दो चौके आठ ये कट गया, और सबसे पहले आप यहाँ पर ये काटिए पाँच से, पाँच सते पैंतीस, पाँच सते पैंतीस और पाँच दूना दस, ये भी कट गया, और दो से दो दूना चार। अब यहाँ पर देखिए क्या बच गया है, सात से काटेंगे तो सात से ग्यारह सते सतहत्तर, यानी कि आपको ग्यारह को दो से डिवाइड करना है तो क्या हो जाएगा, दो से डिवाइड करेंगे तो दो पचे दो पचे दस, और फिर से एक बच रहा है ना तो पॉइंट देंगे तो दस होगा, दो पचे दस, यानी कि साढ़े पाँच रुपया, ठीक है। इस तरीके से ये पहले वाला, लेकिन घटने के बाद कितना हुआ, ये हुआ ना, हम लोग निकाल चुके हैं। अब चलते हैं अगला प्रश्न। अब चलते हैं अगला प्रश्न 21 नंबर। इसी तरह का प्रश्न है, लेकिन समझने का प्रयास कीजिएगा। एक दो प्रश्न बिल्कुल अलग है, समझना होगा, सीखिए। और इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है। चीनी के भाव में 20 प्रतिशत कमी हो जाने के कारण 80 रुपया में 2 किलोग्राम चीनी अधिक प्राप्त होती है। चीनी के भाव में कमी होने से पहले चीनी का भाव प्रति किलोग्राम क्या था, पहले वाला यहाँ पर पूछा है। तो क्या करेंगे, 80 रुपया में सबसे पहले आपको लिखना है 80 रुपया में 2 किलोग्राम चीनी अधिक लाता है, ठीक है, गुने कमी कितना हुआ है 20 प्रतिशत, तो आप 20 रख दीजिए। और बट्टे में आपको क्या रखना है, जैसे 20 प्रतिशत कमी हुआ है तो सबसे पहले 100 माइनस बीस करिए, 80 या 100, बट्टे में क्या रखना है, या तो 80 या तो 100। तो पहले वाला भाव निकालना है, कमी होने से पहले वाला भाव, तो कमी होने से पहले वाला भाव अधिक होगा ना, तो अधिक क्या रखने से आएगा, तो 80 रखने से आएगा ना, ये आपको ध्यान देना होगा। देखिए ये 80 और ये 80 कट गया और 2 से 20 को काटेंगे तो 10 आ जाएगा। देख लीजिए 10 रुपया इसका राइट आंसर है। कितना बड़ा प्रश्न है लेकिन कितना आसान तरीके से बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए 10 रुपया यानी कि पहले वाला भाव 10 रुपया, अगर घटने के बाद यानी कि कमी होने के बाद वाला अगर भाव पूछा होता तो यहाँ पर क्या रखते, 100 रख देते, ठीक है। यही चीज आपको करना है। अब चलते हैं अगला प्रश्न 22 नंबर। इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है और बहुत लोग अगर नहीं पढ़े होते हैं तो प्रश्न को छोड़ के आ जाते हैं, लेकिन प्रश्न देख सकते हैं कि कितना आसान है, कितना कम समय में बनता है। चावल के दामों में लेकिन एक ही तरह का प्रश्न आ रहा है ना, आगे थोड़ा डिफरेंस आने वाला है, इसीलिए वीडियो को स्किप नहीं करिएगा, पूरा देखिएगा। चावल के दामों में 20% कमी होने पर तीन सौ पचासी रुपया में पहले से साढ़े तीन किलोग्राम अधिक चावल मिलता है। पहले चावल की दर प्रति किलोग्राम क्या थी, पहले वाला निकालना है। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले आपको लिखना है कितना में खरीदा है, तो 385 में, तो 385 आप लिखेंगे। 385 मैं अच्छा से लिख लेता हूं, 385, 385 बटे में कितना अधिक लाता है, साढ़े तीन किलोग्राम, तो यहाँ पर साढ़े तीन किलोग्राम आप लिखेंगे। और गुने में 20% का कमी हुआ है तो 20 आप यहाँ पर रखेंगे। लेकिन क्या बोला है, पहले चावल की दर यानी कि कमी होने के पहले तो चावल का भाव अधिक होगा ना, तब आपको बटे में क्या रखना है, या तो 80 या तो 100, यही ना, क्योंकि 20% कमी हुआ है तो सबसे पहले आप 100 माइनस बीस करेंगे तो 80, और आप एक तरफ 100 रखिए, यानी कि इसी दोनों को, इसी दोनों में से यहाँ पर बटे में रखना है, लेकिन क्या रखना है ये मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। तो बटे में क्या रखेंगे, पहले वाला भाव निकालने के लिए, यानी कि बटे में 80 रखेंगे तब तो ज़्यादा आएगा, अगर 100 रख देंगे तो वैल्यू कम आएगा, ठीक है ना।
तो यहाँ पर समझिएगा, अगर पहले वाला भाव यहाँ निकालना है तो अस्सी रखिए, अगर कमी होने के बाद वाला भाव निकालना होता तो सौ रख देते। अब यहाँ पर सबसे पहला काम आप करिए, ये पॉइंट को हटा दीजिए, तो यहाँ पर दस हो जाएगा ऊपर में ना, तो एक जीरो मैं यहाँ से काट देता हूँ। इसके बाद दो चौके आठ इसको मैं काट देता हूँ। इसके बाद पाँच से काटते हैं, पाँच दूना दस और पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच से सात से ऊपर वाला को काटते हैं, सात पच्चे पैंतीस। मैं एक बार फिर से लिखता हूँ, सात पच्चे पैंतीस और फिर से सात पच्चे पैंतीस, पचपन हो गया ना, ये कट चुका है। अब क्या करेंगे, तो दो चौके दो दूना चार ये कट चुका है, यानी कि आ गया है पचपन बटे दो। कितना आएगा, दो दूना चार, एक बच गया दो सत्ते चौदह, एक बच गया दो पचे दस, लेकिन रुपया पैसा वाला है इसलिए लास्ट में एक जीरो आप बैठा दीजिए, यानी कि साढ़े सत्ताईस रुपया। देख लीजिए कहाँ पर है, तो डी ऑप्शन सही है। इसी तरीके से सॉल्व करना है। अब चलते हैं अगला प्रश्न, एक बार जरूर प्रैक्टिस करिएगा। और यहाँ पर देखिए क्या पूछा है, चाय के मूल्य में दस प्रतिशत की कमी होने के कारण दो सौ सत्तर रुपया खर्च करने पर पहले से 250 ग्राम चाय अधिक आती है। चाय का पहले वाला भाव तथा नया भाव दोनों निकालना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर क्या करेंगे, 270 लिखेंगे, कितना लाता है तो 250 ग्राम। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपको समझना है, अगर ग्राम में है तो उसको केजी में बदल लेना है। मान के चलते हैं कि 600 ग्राम है, इसको केजी में बदलना है तो क्या करेंगे, 1000 से डिवाइड करना होगा। तो डिवाइड करने के लिए आपको क्या करना है, तीन अंक के बाद पॉइंट बैठा देना है, ठीक है, क्योंकि नीचे में 1000 है तो तीन अंक के बाद पॉइंट होगा ना। यहाँ पर मैंने पॉइंट बैठा दिया, केजी में बदल गया। अब गुने करेंगे तो क्या बोला है, दोनों चाय का पहले वाला भाव, तो सबसे पहले पहले वाला ही भाव निकालते हैं। पहले वाला भाव कितना कमी हुआ है, दस परसेंट ना, तो यहाँ पर दस रखेंगे। पहले वाला भाव कमी होने के पहले क्या होगा, अधिक होगा, तब यहाँ पर आपको नब्बे रखना होगा, है ना, ठीक है। और यहीं पर मैं उसको भी निकाल लेता हूँ, दो सौ सत्तर और बटे में दो सौ पचास ग्राम, दो सौ पचास ग्राम, लेकिन केजी में बदलेंगे तो यहाँ पर पॉइंट दे देंगे, ठीक है। और यहाँ पर दस बटे क्या करेंगे, सौ करेंगे, तो ये बाद वाला आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर फटाफट आपको काटना है। तो सबसे पहले आप ऊपर में तीन जीरो बैठाएंगे क्योंकि यहाँ पर पॉइंट है, देखिए यहाँ पर पॉइंट है तो ऊपर में तीन जीरो बैठाएंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैं इसको काट लेता हूँ, मैंने काट लिया। इसके बाद नौ तिया सत्ताईस मैंने यहाँ पर काट लिया, ठीक है। अब मैं फिर से लिख लेता हूँ क्योंकि जगह नहीं है, तो ऊपर में तीस बच रहा है ना, देखिएगा ऊपर में, ऊपर में तीस और बटे में कितना है दो सौ पचास, मैं लिख लेता हूँ दो सौ पचास, लेकिन पॉइंट को हटाएंगे तो ऊपर में क्या हो जाएगा तीन जीरो, इस तरीके से लिखेंगे, एक लिख के तीन जीरो। ये चीज़ आपको समझना होगा। और इधर में बटे में कुछ है, बटे में कुछ नहीं है, सब कुछ कट गया है। अब यहाँ पर फिर से एक जीरो मैं काट लेता हूँ और पच्चीस से काटेंगे। देखिए पच्चीस चौके सौ, ये सौ कट गया, एक जीरो बच गया ना, इतना गुना कर दीजिए, तीन चौके बारह और एक जीरो, यानी कि एक सौ बीस रुपया आ गया है ना। अब उसी तरीके से यहाँ पर आपको काटना है सबसे पहले, तो एक जीरो यहाँ से कट गया, फिर से एक जीरो यहाँ से कट गया। अब क्या करेंगे, देखिए पहले पॉइंट को हटाएंगे, यहाँ पर पॉइंट है ना, पॉइंट को हटाएंगे तो क्या होगा, सत्ताईस ऊपर में तीन जीरो बैठाना होगा और बटे में पच्चीस है ना, पच्चीस यहाँ पर मैंने लिख लिया। पच्चीस चौके सौ, पच्चीस चौके सौ और एक जीरो, ये टोटल कट गया है। अब यहाँ पर समझिएगा, हाँ यहाँ पर एक जीरो मैंने छोड़ दिया, यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक जीरो रहेगा ना, एक जीरो इसको तो मैंने काटा नहीं था, यहाँ पर एक जीरो रह गया था, तो ये जो ऊपर में एक जीरो बच रहा था ना वो भी पूरा कैंसिल हो जाएगा। मैं यहाँ पर फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, नहीं तो मिस्टेक होगा आप लोगों को। देखिए पॉइंट को हटाए तो ऊपर में एक हज़ार मैंने रख दिया, लेकिन नीचे में ये टोटल है ना इतना, तो सबसे पहले यहाँ से यहाँ से एक जीरो मैंने काट दिया। इसके बाद पच्चीस चौके सौ, अब आप गुना कर दीजिए सत्ताईस और चार को, तो कितना हो जाएगा चार सत्ते, चार सत्ते अट्ठाईस के आठ, चार सत्ते अट्ठाईस के आठ, हाथ में दो, चार दूना आठ और एक, दो दस, चार दूना आठ और दो दस, यानी कि पहले वाला भाव कितना है 120 और बाद वाला कितना है 108। इस तरीके से सॉल्व करना है। तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा। देखिए आंसर कहाँ पर है, सी ऑप्शन सही है। अब चलते हैं लास्ट नंबर। लास्ट नंबर बिल्कुल ही अलग है, यहाँ पर देख सकते हैं आंसर भी सही था। इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है।
चीनी के मूल्य में 40 प्रतिशत वृद्धि के कारण कोई आदमी 600 रुपया में 6 किलोग्राम कम चीनी खरीद पाता है तो चीनी का प्रति किलोग्राम बढ़ा हुआ मूल्य ज्ञात करें। देखिए अब यहाँ पर वृद्धि, इससे पहले जितना भी प्रश्न था उसमें कमी हुआ था, लेकिन यहाँ पर वृद्धि की बात बोला है तो वो काम वही करना है। देखिए 600 रुपया में, तो 600 रुपया आप पहले लिखिए, 600 रुपया आप लिख लीजिए, बटे में 600 रुपया में 6 किलोग्राम अधिक चीनी लाया है। अब क्या करेंगे, 40 प्रतिशत वृद्धि हुआ है तो ऊपर में 40 रखेंगे। अब यहाँ पर बटे में क्या रखेंगे, वृद्धि हुआ है ना, तब आपको क्या करना है, 100 प्लस 40, तो 140 और 100 के बारे में आपको सोचना है। बटे में 140 रखें कि 100 रखें, तो क्या पूछा है, तो चीनी का प्रति किलोग्राम बढ़ा हुआ मूल्य ज्ञात करें। तो बढ़ा हुआ मूल्य यानी कि अधिक होगा ना, बढ़ा हुआ मूल्य अधिक होगा तो इस वैल्यू को अधिक लाने के लिए बटे में क्या रखना होगा, बटे में छोटा वैल्यू रखेंगे तभी तो अधिक आएगा। मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं कि अगर बटे में आप अधिक वैल्यू रखेंगे, बटा में अधिक रखेंगे तो वैल्यू कम आएगा, अगर बटा में कम रखेंगे तो वैल्यू अधिक आएगा। तो अब यहाँ पर क्या रखना होगा, अगर आपको ज़्यादा लाना है तो ये छोटा वाला रखना होगा ना, ये आपको सोचना होगा, प्रैक्टिस करना होगा, तभी आप अच्छा कर पाएंगे। ठीक है, तो बटे में क्या रखेंगे, 100 रखेंगे। तो मैंने यहाँ पर 100 रख दिया, ये तो कट जाएगा, ये भी कट जाएगा। देखिए कितना आसान था, 40 रुपया प्रति किलोग्राम बढ़ा हुआ मूल्य। तो देखिए कहाँ पर है, ए ऑप्शन सही है। इतना ही प्रश्न था और मैं कहना चाहूँगा इस तरह का प्रश्न जितना भी था इसको आप प्रैक्टिस करिए, एक बार देखिए कि आप बना पाते हैं या नहीं, प्रश्न को समझिए। ठीक है, आज के लिए इतना ही।